मंगल करनी कली मलहरनी तुलसी कतार गुनात की स्री राम जय राम जय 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 राम जय शिया राम जय जय शिया राम यह जो समय चल रहा है इसे पित्रिपक्ष कहते है बड़ा ही सुन्दर समय है इन सोलह दिनों में हमें कोई भी सुभकाम नया कार करने के लिए मना ही है क्यों मना ही है ताकि हम अपनी सारी उर्जा अपने पूर्वजों को अपने रिशियों को मुनियों को साधू संतों को महाजनों को जो हमसे दूर चले गए हैं उनके लिए प्रार्थना तरपन में बिता सके लोगों को प्राय भ्रांती होती है कि यह पंद्र दिन बहुत अशुभ है नहीं सुभ ही शुभ है लेकिन इन पंद्र दिनों में आपको कोई के भी शुभ काम नयाकार नहीं करना है आप अपने सारी उर्जा अपने पित्रूओं के लिए बूरे बुजुर्गों के लिए देवताओं रिषियों मुनियों के तरपन में लगाए तो अगर अगर आप यह काम नहीं कर रहे हैं तो क्रिपा करके अब से करिए अगर आपको नहीं मालुम कि क्या करना है तो किसी बिद्वान बैदिक ब्राम्मर के पास जाए और जैसा कहें उसी के अनुसार करिए इसी में भलाई है आज हमारे दुखों का जो बहुत बड़ा कारण है वह यह है कि हमने अपने पित्रूओं की अन्देखी की है क्रिपा करके यह काम तरपन का अवर्ष्य करिए आपको ब्रिंदाबन लेके चलता हूं यह घतना 1924 की है उस समय ब्रिंदाबन की जो आबादी थी वह अभी बहुत नहीं थी बहुत कम थी गौबन्स वहां बहुत था यमना जी में भयानक बार आई थी जिसमें तमाम गौबन्स बह गये थे चुकि तेर ना जानते थे तो तेर गये लेकिन आगे जा करके कीचर में फस गये उसमें से गौबन्स निकल नहीं सकते थे यह घटना पहारी बाबा ने अपने शिश्यों को बताया था तो पहारी बाबा बताते हैं कि जब गौबन्स कीचर में फस गया तो चील और कव्वे जा करके उनको मारने लगे अपनी चोच से उनको नुक्सान करने लगे उनकी मांस को निकालने लगे इन माहान संतों से यह नहीं देखा गया उन्होंने रस्ता वगर लिया कुछ लोगों को अपने साथ लिये और गौबन्स की रक्षा की जितना हो सकता था गौबन्स को रस्ते में बांद कर खीच करके बाहर निकाला गया उसी समय एक दूसरी घटना घटती है वहां पर एक जैसे कुछ समय पहले कोविड आया था हमारे जीवन में ऐसे ही उस समय कोई गुल की नाम करके महा मारी आई थी जिसमें उस समय जहां आवादी बहुत कम थी उसके बावजूद करीब करीब बारह सव से जादा लोग एक जटके में मर गये थे बाद में उन्होंने विचार किया कि कैसे और क्यूं हुआ उनको बड़ा आश्चर तब हुआ जब उन्हें मालुम हुआ कि जिन लोगों ने भी गोवन्स की रक्षा के लिए अपना युगदान दिया था उनका समूचा परिवार बच गया लेकिन जिन लोगों ने आनाकानी की थी गोवन्स को बचाने में कोई साहता नहीं की उनके समूचे परिवार खतम हो गये रहा नकुल को रोवन हारा हमारे सास जब आपको बताते हैं कि गायों की सेवा करिए गायों की रक्षा करिए उनके सानिद्य में रहिए तो यह काम आप अवर्ष्य करिए या तो तन से उनकी सेवा करिए यह नहीं सम्भव है तो मन से उनके पास रहिए उनकी सेवा करिए और तीसरी बात आप धन से भी उनकी सेवा कर सकते हैं इसलिए आप जहां भी हैं जैसे भी हैं जिस भी परिस्टी में हैं गवों की सेवा करिए यह महान उन्य का काम है राम तरित मानस सुन्दर कान बाबा को स्वामी तुलसी दावजी महराज सुन्दर कान का बिस्तार कर रहे हैं अब तक हनुमान जी लंका से वापस आ चुके हैं सारी की सारी बानर की सेना सुग्रीव ने बुला लिया है बानर और रीच उनके सेनापती सब लोग आ चुके हैं सब ने भगवान राम का साक्षात कार किया है भगवान सब को एक-एक करके मिले हैं एक ही साथ और सब को ऐसा लगा कि भगवान तो केवल मुझे ही मिले भगवान का यह ब्रिहद रूप था एक से अनेक होने का भगवान ने सब को धर्शन दिया अब सब लोग तयार हैं सारे के सारे जुंड आ चुके हैं सेनापती आ चुके हैं अब सब को कूछ करना है वहां से प्रस्ठान करना है कैसे प्रस्थान कर रहे हैं क्या क्या हो रहा है इसी बात को बाबा गुस्वामी तुलसी बाबाबा को स्वामी तुल्सिदाज जी महराज बताते हैं कि यह जुंड के जुंड सब बाणर और भालू भगवान के चर्णों में आकर प्रणाम करते हैं यह सब के सब महान महाबलवान हैं सक्तिमान हैं उर्जा से भरपूर हैं तेज ही तेज है देखी राम सकल कपी सेना चित ये क्रिपा करी राजी वनेना भगवान राम जिनको राजी लोचन भी कहते हैं जिनके नेत कमल के समान है सब के ऊपर क्रिपा करते हैं दया नहीं करते क्रिपा विशिष्ट है अगर आपके ऊपर एक बार भगवान की संत की गुरू की अपने बड़ों की क्रिपा हो जाए तो आपके लिए असंभव भी संभव हो जाता है यहां भगवान ने सब के ऊपर क्रिपा किया है रम क्रिपा बले पाली कपिंदा भय पच्छ जूत मना हूं गिरिंदा कि महराज वर्डन करते हैं कि भगवान राम की क्रिपा पा करके अईसा लगता है कि इन भालू और बानरों को पंख लग गये हैं जैसे किसी परवत को पंख लग जाए और वह उड़ने लगए हरसी राम तब कीन पयाना सगुन भये संदर शू भनाना भगवान राम इन सब के साथ प्रस्थान करते हैं यात्रा शुरू करते हैं और जब यात्रा शुरू होती है तो तमाम प्रकार के सगुन देखने को मिलते हैं भगवान जो मंगल भवन अमंगल हारी है तो उनके यहां उनके इर्दगीद सगुन अपने आप ही निवास करते हैं जासु सकल मंगल मयकीती ता सुपयान सगुन यहनीती जो भगवान राम मंगलों से पूर हैं भरपूर हैं उनके साथ यह जो सगुन है यह क्यों नहीं चलेंगे यह उनकी नीती है प्रभू पयान जाना बाइदेई फरकी बाम यंग जनु कहिदेई भगवान राम ने प्रस्थान किया माता सीता को इसकी अनुभूत हुई पता चल गया तो उनके जो बाएं अंग हैं सरीज के वह फरकने लगे और ऐसा जब कि किसी च्री के साथ होता है कि बाएं अंग फरक हैं वह सुब होता है अगर पुरुस का दाया अंग फरकता है तब वह सुब होता है जोई जोई सगुन जान की ही होई जितने भी सगुन माता जान की को हो रहे है उतने ही असगुन रावन को हो रहे है चला कतक को बर नहीं पारा गर जैंहीं बानर भालू या पारा इस सेना की इस कतक की ब्याख्यान क्या कर सकते हैं कैसे किया जाए जो महा सक्तिसाली है जिनमें अपार सक्ति है जो संख्या में भी अपार है सब के सब चले जा रहे हैं नखया युद्धगिरी पादपधारी चले गगनमही इच्छाचारी बाबाजी आगे वर्डन करते हैं बताते हैं कि इनका नख जो है वही इनका सस्ट्र है और कोई जमीन से और कोई आकास मार्क से चलता हुआ जा रहा है के हरी नाद भालू कपी कर रही दगमगा ही दे गजची कर रही यह जो जुन्द है बानरों का और जो दूसरे लोग वहां पर हैं इससे बहुत ही जादा सोरगुल हो रहा है बहुत आवाज हो रही है इससे क्या हुआ कि चारों दिशाओं में जो दिगज हैं वह सब चकराने लगें वह सब चिलाने लगें चीकर रही दी गज़ दोल महीगीरी लोल सागर कर बरे मनहर सशब गंदर वसुर मुनी नाग किन्नर दुख तरे अब जब भगवान राम की सेना जा रही है बगवान राम जा रहे हैं बगवान राम जा सुग्रीव जा रहे हैं लक्षमन जी जा रहे हैं जा मवंत साथ में जा रहे हैं तो संपूर्ण ब्रहमान इसमें जो भी देवी देवता ग्रह नक्षत्र सबके सब बहुत प्रसंद हो रहे हैं किनर हैं वह भी बहुत प्रसंद हो रहे हैं सब लोग चलते जा रहे हैं जुन्द के जुन्द सेनापतियों के सही और स्वी राम जै राम जै जै राम स्वी राम जै राम जै जै राम ऐसी दुनी लगा रहे हैं और यह दुनी इतनी इतनी तीब्र है इतनी तेज है कि चारो दिशाओं में दसों दिशाओं में केवल स्वी राम जै राम जै जै राम का गुंजार हो रहा है सही सकन भार उदार अई पति बारबा रही मोही गदसन पुने पुने कमथ प्रिष्टक ठोर सो की मीशो हई आगे बाबा जी बताते हैं जिनके उपर पृत्वी थमी हुई है शेशनाग वह भी इन जुन्डों के भार को सभालने में असमर्थ हो रहे हैं और जो कच्चप जी हैं वह भी अपनी पीट को खजुआ रहे हैं रगुबीर रुचिर प्रयान प्रस्तिति जानि परम सुहावनी जनुकम तखर परसर पराजसो लिखत यभी चल पावनी एही विदि जाही क्रिपानि धी उतरे सागरती जहत लागे खान फल भालो भी पुल कपी भी स्यावर राम चंद संकर उमा ओम दिवराहाय दिगंबराय मंचाशी नाय नमो नमह सद्य गुरुभ्यो भगवान दिवराहाय नमह हरे रामा रामा राम सीता राम राम राजा राम राम वाला राम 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 वाला क्रिष्ण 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 जाकी किपालवले सते मतिमंद तुलसी दास हूं पायो परंबिश्राम राम समान प्रभुनाही काहूं हर हर महादे जैशियाराम ओम शानते हैं शानते हैं शानते हैं